एक समय की बात है, जानवरों के साम्राज्य के हरे भरे मैदानों में सैमी नाम का एक युवा और साहसी शेर रहता था। सैमी अपने घमंड में अन्य शेरों की तरह नहीं था। वह अपनी बहादुरी और साहसिक भावना के लिए जाने जाते थे। गर्म अफ्रीकी सूरज के नीचे उसका सुनहरा बाल चमक रहा था, जिससे वह अपने साथी प्राणियों के बीच अलग दिख रहा था। एक दिन विशाल सवाना की खोज करते समय सैमी की नजर जो नाम के एक संकटग्रस्त झेबरा पर पड़ी। उसके पैर शिकारियों के बिछाए जाल में फंस गए और वह खुद को छुड़ाने में असमर्थ रही। बिना कुछ सोचे सैमी उसकी सहायता के लिए दौड़ पड़ा। अपनी पूरी ताकत से उसने जाल खोल दिया और झो को आजाद कर दिया। आभारी और राहत महसूस करते हुए जो ने सैमी को उसकी बहादुरी के लिए धन्यवाद दिया। वे जल्द ही सबसे अच्छे दोस्त बन गए। साथ में उन्होंने अपने रास्ते में आने वाली विभिन्न चुनौतियों का सामना करते हुए कई रोमांचक साहसिक कार्य शुरू किए। उन्होंने एक खोए हुए हाथी के बच्चे को बचाया, मृगों के एक परिवार को घर वापस लौटने में मदद की और यहाँ तक कि एक खतरनाक स्थिति से एक शरारती बंदर को भी बचाया। अपनी पूरी भाग दौड़ के दौरान सैमी ने अटूट बहादुरी और दयालु हृदय का प्रदर्शन किया। उन्होंने हमेशा दूसरों की भलाई को अपनी भलाई से पहले रखा, यह दिखाते हुए कि सच्चा साहस जरूरतमंद लोगों की मदद करने से आता है। सैमी ने झो को सिखाया कि ताकत केवल शारीरिक शक्ति के बारे में नहीं है, बल्कि देखभाल करने की भावना और मदद करने की इच्छा रखने के बारे में भी है। एक दिन जब वे एक शक्तिशाली बाओबाब पेड़ की छाया के नीचे आराम कर रहे थे, सैमी ने झो के साथ एक मूल्यवान सबक साझा किया। उन्होंने कहा, झो, मेरे प्रिय मित्र, बहादुर होने का अर्थ है अपने डर का सामना करना, जो सही है उसके लिए खड़ा होना और जब दूसरों को हमारी जरूरत हो तो उनकी मदद करना। लेकिन इसका मतलब विनम्र और दयालु होना भी है। करुणा के बिना बहादुरी बिना किसी उद्देश्य के दहाड़ते हुए शेर की तरह है। जो ने सैमी के शब्दों पर विचार किया और उनमें निहित ज्ञान को महसूस किया। उस दिन के बाद से उसने अपने दोस्त सैमी की कहानी का सार यह है कि सच्ची बहादुरी सिर्फ शारीरिक ताकत के बारे में नहीं है, बल्कि दयालु हृदय रखने और दूसरों की मदद का।